स्वागत है आप सभी लोगों का Online Prep में। उम्मीद है आप सभी लोग बहुत ही बेहतर होंगे। तो फाइनली आप लोगों के डिमांड पे इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि UP BEd के कॉलेजों के कितने प्रकार हैं, उनकी संख्या क्या है, सीटों की संख्या, साथ ही साथ fee कितनी लगती है और कहाँ-कहाँ hostel फैसिलिटी है। इन सारी महत्वपूर्ण जानकारी के बारे में हम लोग इस वीडियो में डिटेल से जानेंगे। अगर आप इस बार एडमिशन लेना चाहते हैं या अगली बार, तो ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने जा रही है। आपको बता दें 95% स्टूडेंट्स को इसके बारे में नहीं पता होता है, वो हमेशा कंफ्यूज रहते हैं। आइए बिना किसी देरी के हम लोग देखते हैं सीटों के बारे में। आपको बता दें UP BEd में जितने भी कॉलेज हैं वो तीन टाइप में डिवाइडेड हैं। पहला है गवर्नमेंट कॉलेज, दूसरा एडेड है और तीसरा प्राइवेट है। गवर्नमेंट कॉलेज की सीटों को गवर्नमेंट सीटें कहा जाता है, फुली गवर्नमेंट सीटें भी आप कह देते हैं, जिसको हिंदी में सरकारी या राजकीय कहते हैं। एडेड जिसको हिंदी में अनुदानित या सहायता प्राप्त कहते हैं। और तीसरा प्राइवेट जिसको सेल्फ फाइनेंस इंग्लिश में एक और टर्म से जानते हैं और जिसको हिंदी में प्राइवेट, निजी या स्ववित्त पोषित सीटें कहते हैं। अब आप कंफ्यूज होंगे कि सर ये इनमें अंतर क्या है, तो सबसे ज़्यादा कंफ्यूज आप इन पहले और दूसरों में होंगे, तो आइए उसको जान लेते हैं। गवर्नमेंट सीटें वो सीटें होती हैं जहां पर आपकी fee जो है वो नाम मात्र की लगती है। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट जो है आपकी fee फुली बियर करती है, यानी पूरी fee वो आपकी देती है, सिर्फ नाम मात्र fee लगती है। आप देख सकते हैं आपके फर्स्ट ईयर की fee जो होती है 2000 से लेकर 3000 या 3500 के बीच में ही देखने को मिलेगी। लेकिन आप ये भी एक बगल में देखेंगे कि जो सीट्स हैं वो बहुत ही कम है। ऑल ओवर यूपी में सिर्फ और सिर्फ 600 से लेकर 650 सीटें ही देखने को मिलती हैं। और ऑल ओवर इंडिया में सबसे कम अगर किसी भी बीएड कॉलेजेस की फीस है तो वो यूपी के इन्हीं गवर्नमेंट कॉलेजेस की है। और आप जब सरकारी की बात करते हैं या अभी तक जब आप सरकारी कहते थे तो इन दोनों को मिलाकर ही आप समझते थे और बताते थे, सुनते थे। लेकिन आज आप इनको एक दूसरे के अंतर से करके आप देख पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं। एडेड सीटें वो होती हैं जिनमें थोड़ा गवर्नमेंट हेल्प करती है और ये अपने अकॉर्डिंग ये कॉलेज थोड़ा सा fee में डिफरेंस यानी अंतर ला सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। एडेड की जो नंबर ऑफ एडेड सीटें हैं पूरे यूपी में वो है, आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख पाएंगे 7000 से लेकर 7100 तक। इनकी fee जो होती है वो वेरी करती है 4000 से लेकर 15000 पर ईयर fee है और अगले साल में इसकी हाफ हो जाती है, बस शॉर्ट में ऐसे समझ लीजिए। और ये वेरी करती है कहीं कहीं पर 4000 तो कहीं 4500, 5000, 8000, वो वेरी करता है। तीसरा टाइप प्राइवेट, जिसके बारे में आप सभी लोग जानते होंगे, जिसकी fee जो है वो बावन हज़ार रुपये, इक्यावन हज़ार दो सौ पचास एग्जैक्ट है और अगले साल आपके तीस हज़ार रुपये fee लगती है। इनकी सीटें जो हैं ऑल ओवर यूपी में वो आपकी 2 लाख सीटें हैं, जिसमें आप अगर एग्जाम में अटेम्प्ट कर लिया आपने सिर्फ तो आपका एडमिशन हो जाता है। सबसे ज़्यादा कंपटीशन इसी गवर्नमेंट और एडेड के लिए है। इसकी कट ऑफ कितनी जाएगी उसके बारे में भी हम लोगों ने पिछली वीडियो में डिटेल से देखा, अगर आपने उसको नहीं देखा है तो उसको जाकर एक बार आप जरूर चेक कर लें।
अब अगर बात की जाए कि सर टोटल सीटें कितनी हैं गवर्नमेंट प्लस एडेड, तो वो मिलाकर जो अभी एग्जैक्ट डेटा है वो है सात हज़ार छः सौ इक्यावन का। जी हाँ, आप लोग अभी तक इसी को सोच रहे थे कि दस हज़ार सीटें हैं, बारह हज़ार सीटें हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, सिर्फ सात हज़ार छः सौ इक्यावन सीटें हैं और इसमें भी रिजर्वेशन है। तो इसको ध्यान में रखकर आपको कॉलेज सेलेक्ट करने हैं, मैक्सिमम कॉलेज सेलेक्ट करना है काउंसलिंग में कि आपको गवर्नमेंट सीटें मिल पाए। वहीं आप लोगों का एक डाउट आता है, बहुत सारे स्टूडेंट पूछते हैं सर hostel के बारे में, तो आपको बता दें जितने गवर्नमेंट नेचर के कॉलेज हैं उसमें 90 या 80% जगहों पे आपको hostel मिल जाते हैं, और जो एडेड नेचर के कॉलेज हैं उनमें आप ऐसे समझ लीजिए सिर्फ 25% जगहों पर ही hostel अवेलेबल होता है, और वो भी उतने अच्छे क्वालिटी का नहीं अवेलेबल होता है। तो hostel जो है वो थोड़ा अनसर्टेन टाइप का है, किसी एक सेपरेट वीडियो में हम लोग जानेंगे कि कहाँ कहाँ hostel अवेलेबल है, लेकिन अभी सिर्फ शॉर्ट में आप ये जान लीजिए। अब हम लोग एक एग्जाम्पल के थ्रू देख लेते हैं कि जैसे ही आपकी लिस्ट आती है काउंसलिंग से पहले, उसमें डिटेल में मेंशन होता है कि कौन सा कॉलेज किस टाइप का है। देखिए कॉलेज टाइप के सेक्शन में यहाँ पे लिखा है, ये जो मैंने, ये स्क्रीनशॉट जो आपको दिख रहा है ये महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ से एफिलिएटेड कॉलेजेस का है, जिसमें हरिश्चंद्र यहाँ पे देख पाएंगे, हरिश्चंद्र जो पीजी कॉलेज है वो एडेड नेचर का है। उसी तरीके से यहाँ पे के बी पीजी कॉलेज ये भी एडेड, लाल एल बी एस जो है वो भी एडेड है। सिर्फ और सिर्फ एक कॉलेज है जो कि भदोही में है, के एन राजकीय पीजी कॉलेज, ये गवर्नमेंट नेचर का है। अब यहाँ की फीस सबके कंपेरेटिवली बहुत कम लगती है, सिर्फ तीन हज़ार। बाकी कुछ जगहों की जैसे यहाँ पे चार हज़ार लगती है। लाल बहादुर शास्त्री में अप्रॉक्स नौ हज़ार फी है। महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ मेन कैंपस में चार हज़ार फी है। तो ये वेरी करता है इनके नेचर के अकॉर्डिंग। बाकी जो सेल्फ फाइनेंस्ड है यानी ये प्राइवेट नेचर के कॉलेज हैं, इनकी ऑल ओवर यूपी इनकी फीस सेम होती है। इवन ये और भी एक्स्ट्रा चार्जेस ले लेते हैं अलग-अलग फैसिलिटी के नाम पर। तो ये थी वीडियो आप सभी लोगों के लिए ये बताने के लिए कि UP BEd अगर आप एडमिशन लेने जा रहे हैं तो इनके, इनको ध्यान से समझ लें, इनके बारे में जान लें, संख्या के बारे में ज़रूर जान लें और इनकी फ़ी के स्ट्रक्चर के बारे में जान लें। बहुत बेहतर होता है अगर आप गवर्नमेंट एडेड कॉलेज मिल जाता है तो आप कम फी में बीएड कर पाते हैं। प्राइवेट में थोड़ा आ, कुछ फ़ायदे भी होते हैं कि आ, आपको मैं किसी एक वीडियो में बताऊंगा क्या फ़ायदे हैं प्राइवेट के, क्या गवर्नमेंट के। अभी की वीडियो में सिर्फ इतना ही रखते हैं। I hope आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो आप ज़रूर इसको लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के बीच शेयर करेंगे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपका और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, उस पर हम लोग जल्द ही नए वीडियो में हम लोग उस पर डिस्कस कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care and keep watching.